होते हैं उतने ही हाल में मौजूद हैं। भीड़ तो लाखों की होती है, सक्सेस वही होते हैं जो एंड तक साथ देते हैं और हाल में वही हैं। गरबा खेला ना, गरबा खूब खेला। गुजरात में 10 लोगों की गरबा खेलते हुए हार्ट अटैक से मौत हो गई। ये कहना गलत नहीं है कि अभी मौत आने वाली है और अपनी ही मौत पे डांस कर रहे हैं। ओके, DXN क्या सच्चाई है, ये मतलब कहने का मतलब ये है कि आपको, आपको करियर बनाना है, करियर बनाने के लिए आए हैं। आपके पास एक्सक्यूज क्या है? मेगा ब्लॉक है। मेगा ब्लॉक है तो आने के लिए आ गए तो घर भी पहुंच जाएंगे, लेकिन एक्सक्यूज है। ओके, आज पूना से लोग आके, इतने दूर से आके साथ किस लिए दे रहे हैं? इसीलिए दे रहे हैं। मैं, मैं, मैं बस यही कहूंगा कि आज जो हमारे बीच में दुबई से आकर रूपल मैडम, योगेंद्र जी, रूपल मैडम ने तो आपको बता ही दिया कि नारी शक्ति, लेकिन नारी शक्ति मैं तो यही कहूंगा रूपल मैडम इज महाशक्ति। ओके, एक जोरदार तालियां। हमारे बीच में जो आज रफीक सर ने बात किया, रियल कंपनी की जो बात किया, देखिए नेटवर्क मार्केटिंग में मैं आपका स्वागत करते करते दो शब्द बोल रहा हूं, न-, ये, ये ध्यान में रखना आप। नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर दो तरह का सिस्टम चल रहा है। एक लोगों का गला काट के पैसा कमाता है और एक लोगों का भलाई करके पैसा कमाता है। जो लोगों का गला रेत के पैसा कमा रहे हैं वो सुख कभी नहीं देगा। जो दूसरों की भलाई पैसा क-, क-, करके कमा रहे हैं वो दूसरों को सुख देगा। याद रखना इस बात को। और DXN, DXN में काम करने वाले जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं ये दूसरों का भला करके पैसा कमा रहे हैं। ये किसी के आंसू के पैसे नहीं हैं, ये लोगों को खुशी देकर पैसे कमा रहे हैं। DXN वो कंपनी है, वो रियल कंपनी है। तो आप सभी ने जो साथ दिया है, ये आपका साथ बहुत अच्छा रहा है और जो लोग अंत तक साथ दिए हैं ये सभी को ढेर सारा धन्यवाद। देखिए, एक, एक कहावत है कि इसका गम मत करना कि कभी वो तो कभी बरसात के मौसम में सादाब बेलें भी सूख जाती है। गम मत करना। सादाब मतलब समझ रहे हैं ना, सादाब है हरी भरी, हरी भरी बेल, बेल मतलब वो है, वो पौधा कभी सूखता नहीं है।
लेकिन ऐसा भी उसकी भी जिंदगी में समय आ जाता है कि कभी बरसात के मौसम में सादाब बेलें भी सूख जाती हैं। हरे पत्तों के गिरने का कोई मौसम नहीं होता, ध्यान देना आप, हरे पत्तों के गिरने का कोई मौसम नहीं होता। बिछुड़ते वक्त कभी बदगुमानी आ ही जाती है। गम उन्हें नहीं होता तो गम हमें भी नहीं होता। ओके, तो DXN में देखिए अपने अपने कर्मों के अनुसार लोग पैसे कमा रहे हैं। कौन कहता है कि DXN में कम पैसा है? अगर कम होता तो कोई करोड़ नहीं लेता, कोई, कोई 50 लाख नहीं लेता महीने का। तो 50 लाख भी कमाने वाले हैं, 10 लाख भी, 20 लाख भी, 5 लाख, 2 लाख, 1 लाख, 50,000, 10,000, और ढेर सारे नहीं भी कमाने वाले लोग हैं अपने अपने कर्मों के अनुसार। जो एक्सक्यूज देता है वो पैसे कभी नहीं बनाएगा। जिसके पास कोई एक्सक्यूज नहीं है, सीमा पे लड़ने वाले के लिए कोई एक्सक्यूज नहीं है। ओके, DXN Products में जो दम है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, मैं किसी कंपनी की बुराई नहीं कर रहा हूं, हर कंपनियां अपने अपने जगह पे सही है, है सबके प्रोडक्ट उनके लिए अच्छे हैं। लेकिन जो व्यक्ति DXN में काम करके दूसरी कंपनी चूज करता है, उसको उस कंपनी का प्रोडक्ट अच्छा बिल्कुल नहीं लगता है, क्योंकि DXN के प्रोडक्ट, हाँ, पहली बार जो कंपनी पा गया है, कूचा वाली कंपनी, कूचा मतलब समझ रहे हैं ना, गन्ना डाल दिया पीछे से कूचा निकलता है, तो जिसको पहली, पहली बार वो कंपनी मिली उसको वही प्रोडक्ट अच्छा लगता है। लेकिन जो एक बार DXN का प्रोडक्ट कंज्यूम कर लेता है, वो दुनिया घूम ले, उसको सिर्फ DXN का प्रोडक्ट अच्छा लगता है, राइट है। तो DXN के प्रोडक्ट में वो पावर है, DXN जैसी कोई कंपनी नहीं दोस्तों। तो आज का जो मैनेजमेंट था, जो कोर कमेटी ने साथ दिया है और इसमें जो बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है एस ए मिश्रा जी ने, मैं तो दंग रह गया कि क्या फॉलोअप लिया उन्होंने लोगों का। हर वक्त टिकट कितना कम है, कितना जाना चाहिए, क्या होना चाहिए, हॉल में क-, किस तरह का अरेंजमेंट होना चाहिए, कोर कमेटी को लेके बार-बार मीटिंग करना, बहुत अच्छा साथ दिया। मैं तो कहूँगा कि अगर तालियां देनी है तो एक एस ए मिश्रा जी के लिए जोरदार ताली दीजिए, क्योंकि बहुत मेहनत किया इन्होंने। मैं, मुझे मालूम है कि प्रोग्राम को अरेंज करना नॉट जोक, इतना बड़ा प्रोग्राम करना नॉट जोक, बट इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, कोर कमेटी ने काम किया। लेकिन आप लोगों ने जो साथ दिया है इस प्रोग्राम को सक्सेस करने के लिए, मैं आप सभी का शुक्रगुजार हूं और मैनेजमेंट का भी शुक्रगुजार हूं। और जिन्होंने स्टेज संभाला है इस प्रोग्राम का, पवार जी और पवार मैडम ने, सभी का शुक्रगुजार हूं। मैं यही कहूंगा कि नेक्स्ट ईयर जो DXN का नया एक और इतिहास बनेगा इस दुनिया में। जो DXN India की बात हो रही है, देखिए एक एक देवकर जी ने एक बहुत अच्छी बात बोली थी कि हमारे इंडियन कहते हैं कि Maharashtra number one, Bihar number one, UP number one, Gujarat number one. आप ये दिमाग से निकाल देना कि DXN India में सिर्फ कंपनी है ये। हाँ, DXN जो इंडिया की कंपनी है ना, इंडिया जो इंडियन कंपनी सिर्फ इंडिया में है, वो बिहार, गुजरात, यूपी नंबर वन करते हैं, बट DXN इंटरनेशनल कंपनी है। अब आपको बिहार गुजरात नंबर वन नहीं, इंडिया नंबर वन कहना है और इंडिया को नंबर वन बनाना है।